अस्सलाम वालेकुम dear students and welcome to your lecture number four. और uh, बेटा लास्ट टॉपिक आपका प्लाज्मा स्टेट्स का था और कंप्लीट uh, हो गया था वो टॉपिक। इवन आपका ये चैप्टर जो है वो कंप्लीट हो गया है, चैप्टर नंबर थ्री जितना स्मार्ट सिलेबस में है uh, वो अब हम कर चुके हैं। और uh, इसके बाद इस चैप्टर की जो एक्सरसाइज है वो मैं थोड़ी सी आज के लेक्चर में आपके साथ डिस्कस करूँगी और जो क्वेश्चंस हमें दिए हुए हैं स्मार्ट सिलेबस में वो हम इसमें देख लेंगे कि कौन कौन से क्वेश्चंस हैं या उनके क्या आंसर्स बनते हैं, ठीक है। तो आपने ये एक्सरसाइज जो है ना नेक्स्ट आज और कल इन दोनों दिन डेज़ में जो है प्रिपेयर कर लेनी है, ठीक है। उसके बाद फिर हम नेक्स्ट चैप्टर को ही जो है वो स्टार्ट करेंगे। तो स्किप ना कीजिएगा कोई भी इसमें से लेक्चर या कोई भी चीज़, या आप साथ साथ अगर प्रिपेयर नहीं करेंगे तो ये भूल जाएंगे, ये फिर आपको यह याद भी होगा, ठीक है। तो <clears throat> घर पे हैं, आपके पास टाइम भी बहुत ज़्यादा है, तो एक्सरसाइजेस भी साथ साथ जो है वो कंप्लीट करते जाइएगा। तो मैं साथ साथ आपको बेटा बता देती हूँ कि हमारे एक्सरसाइज में कौन कौन से इसमें जो है वो आप आप चाहे तो बुक साथ ओपन कर लें, ठीक है। तो इसमें बेटा सबसे पहले हमारे पास क्वेश्चन है, क्लास वर्क होमवर्क दो तरह उन्होंने क्वेश्चन दिए हुए हैं। क्वेश्चन वन, टू और थ्री हमारे पास जो है वो ऑब्जेक्टिव हैं, वो आप कर लीजिएगा, ठीक है। एम सी क्यूज़ हैं, fill in the blanks and true false हैं, वो कर लीजिएगा, ठीक है। मैं आगे वाले क्वेश्चन जो है वो डिस्कस करूँगी आपसे। फिर है जी question number four. Question number four आपने कंप्लीट करना है, ये मैंने आपको पहले भी बता दिया था। तो what is Boyle's law of gases, ठीक है, वो आपने बताना है, एक्सपेरिमेंटल वेरिफिकेशन उसकी। What are isotherms, what happens to the position of isotherm when they are plotted at high temperature for a particular gas, ये भी मैंने आपको बताया था। आइसोथर्म होता क्या है सेम टेम्परेचर पे, फिर उसके बाद जो है अगर हाई टेम्परेचर पे लेके जाया जाए तो फिर क्या होता है, ठीक है। तो ये सारा जो है ना क्वेश्चन नंबर फोर हमने पहले भी डिस्कस किया था, ये मैं आपको क्लास में करवा चुकी हूँ, ठीक है। फिर उसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव है, ये भी मैं आपको क्लास में करवा चुकी हूँ, मैं दोबारा बता देती हूँ। What is Charles law, ठीक है, आपने ये बताना है। Scale of temperature use to verify, ये बताना है, ठीक है। ज़ाहिर है वो केल्विन स्केल ही जो है वो जस्टिफाई करता है इसको। फिर ये बी में है, ये इसका न्यूमेरिकल है, ये आपने कर लेना है, ठीक है। ये वही है, टेम्परेचर क्या होगा अगर आपके पास ये वॉल्यूम था और ये टेम्परेचर था और अब ये वॉल्यूम हो गया, यानी we one T one है और we to T to है, तो वो आपने बता देना है, ठीक है। फिर क्वेश्चन नंबर सी है, do you think that the volume of any quantity of a gas become zero at minus two seven three point one six degree, is it not against the law of conversion of conservation of mass, how do you deduce the idea of absolute zero from this information? वो कह रहे हैं कि क्या आपको लगता है कि इस टेम्परेचर पर तमाम गैसेस का जो वॉल्यूम है वो ज़ीरो हो जाएगा? तो इसका बेटा ये आंसर है कि आपके पास तमाम टेम्परेचर, इस लो टेम्परेचर पे जो एक्चुअली होता है वो ये है कि तमाम जो मोलेक्यूल्स हैं उनकी मोशन सीज़ हो जाती है। सीज़ का मतलब रुक जाती है, ठीक है। तो वो कोई जो है ना बिल्कुल भी गैस के मोलेक्यूल्स एक जगह से दूसरी जगह हिल नहीं पाते, ठीक है।
तो उसके बाद how do you deduce the idea of absolute zero from this information. Absolute zero बाद में हमने डेफिनेशन पढ़ी थी ना उसकी कि the temperature at which the motion और movement of all the molecules of a gas ceases is known as absolute zero, ठीक है। तो वो इसलिए हम यहाँ से हम एब्सोल्यूट ज़ीरो की इन्फॉर्मेशन भी बता सकते हैं। फिर क्वेश्चन नंबर सिक्स करना है इसमें आपने, ठीक है, वो केल्विन स्केल ऑफ टेम्परेचर क्या है, प्लॉट करें ग्राफ, ठीक है, throw some light on the factor of one by two seven three in Charles law. फिर क्वेश्चन नंबर सेवन करना है, ये मार्क करते जाइएगा, टिक करते जाएँ जो जो क्वेश्चन मैं आपको बता रही हूँ। फोर फाइव सिक्स करना है आपने, सेवन करना है। सेवन है जी जनरल गैस इक्वेशन क्या है, आर की वैल्यू बताएं, आर के उसमें कौन कौन से जो है वो, सॉरी आर नहीं है इसके अंदर। Can we determine the molecular mass of an unknown gas? Yes we can determine, ठीक है, वो सारा आपने बता देना है, ठीक है। How do we feel comfortable in expressing the densities of gases in units of gram per decimeter cube rather than gram per centimeter cube, a unit which is used to express the densities of liquids and solids, ठीक है। तो वो कह रहे हैं कि हम ज़्यादा कंफर्टेबल ग्राम पर डेसीमीटर क्यूब में क्यों हैं, ठीक है। उसकी ऑब्वियसली ये बात है कि डेसीमीटर क्यूब जो है वो लीटर को शो करता है, ठीक है, और जो हमारे पास मोलर डेंसिटी है, सॉरी मोलर वॉल्यूम है, वो भी डेसीमीटर क्यूब में जो है वो आया हुआ है। तो इसमें बेटा आ, मैं आपको सिर्फ मार्क करवा रही हूँ क्वेश्चंस के, ये ये क्वेश्चंस हैं, इनके आपके चैप्टर में ये ये आंसर बनते हैं। कोई क्वेश्चन अगर जो आपको समझना है वो आपने मुझसे पूछ लेना है, ठीक है। आज आप ये एक्सरसाइज करेंगे, आ, उसको अपने चैप्टर से भी रिलेट करते रहेंगे कि हाँ ये वाला क्वेश्चन है, इसका ये आंसर बनेगा, जो नहीं आएगा वो फिर आप मुझसे पूछ लेंगे। तो क्वेश्चन नंबर सेवन है, उसके बाद है जी क्वेश्चन नंबर एट, ठीक है। ये यूनिट्स हैं गैस के, ये तमाम आपने बता देने हैं कि जब ये एटमॉस्फेयर प्रेशर का यूनिट ये होगा तो फिर आर का यूनिट क्या होगा, जब प्रेशर का यूनिट न्यूटन पर मीटर स्क्वायर होगा तो फिर आर का क्या यूनिट होगा, वगैरह वगैरह, ठीक है। फिर है क्वेश्चन नंबर नाइन, नाइन है जी एवोगैड्रोज लॉ ऑफ गैसेस, ये हमने पढ़ लिया था, ठीक है, ये अब आपने कर लेना है। क्वेश्चन नंबर बी है, उन्होंने पूछा हुआ है कि एवोगैड्रो नंबर जो है वो do you think one mole of hydrogen and one mole of ammonia at zero degree and one A T M pressure will have Avogadro number of particles, तो कितने होंगे ये आपने बता देना है, अगर सेम है तब भी बता दीजिएगा। सी है जी justify that <clears throat> sorry justify that one uh, cm cube of uh, hydrogen and one cm cube of methane at S T P will have same number of molecules। तो बेटा ये भी हमने कर लिया है, ठीक है, कि ये भी यहाँ पर इसी तरह से था कि उन्होंने आपको वॉल्यूम दे दिया है और पूछा है कि क्या स्टैंडर्ड टेम्परेचर और प्रेशर पर इनके अंदर नंबर ऑफ एवोगैड्रो जो है वो क्या सेम होंगे, ठीक है, और क्या मीथेन का मोलेक्यूल हैवियर होगा, तो बिल्कुल हैवियर होगा, हैवी ज़रूर होगा, लेकिन नंबर ऑफ मोलेक्यूल्स जो हैं, नंबर ऑफ पार्टिकल्स जो हैं वो क्या होंगे, सेम होंगे, ठीक हो गया। अच्छा क्वेश्चन नंबर टेन उसके बाद आपने करना है, क्वेश्चन नंबर टेन में जो है Dalton's law of partial pressure is only obeyed by those gases which don't have attractive forces among their molecules. Yes, क्योंकि Dalton's law of partial pressure ideal gases के लिए था, इसलिए ये आ, इसको जो है वो वही वाली गैसेस ओबे करती हैं हंड्रेड परसेंट, ठीक है। तो derive an equation to find out the partial pressure of gas knowing the individual molecules of component gases and the total pressure of the mixture, ये वो ये आपने निकाल लेनी है। इसमें जो गैस है, ठीक है, आ, जो हमारे पास पार्शियल प्रेशर की अलहदा थी, ठीक है, वो वाली आपने इसकी इक्वेशन निकाल लेनी है। वो दी हुई है ना derivation, Dalton's law of partial pressure का टॉपिक है और उसके आगे डेरिवेशन दी हुई है पार्शियल प्रेशर की, वो वाला। Explain that the process of respiration of based Dalton's law of partial pressure, ये मैंने आपको बताया था, शॉर्ट क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। वो application of Dalton's law of partial pressure में है, I think second application है, ठीक है। सो फिर है how do you differentiate between diffusion and effusion, explain Graham's law of diffusion, ये आपको करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद है जी क्वेश्चन नंबर टेन के बाद है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ठीक है। ट्वेल्व इलेवन नहीं करना आपने क्वेश्चन, ठीक है, क्योंकि आपने ये पढ़ा भी नहीं है टॉपिक। तो ट्वेल्व आपने करना है, वो जो है what is kinetic molecular theory of gases, उसके पॉस्टुलेट्स बताने हैं आपने। सेकंड है जी how does kinetic molecular theory of gases explain the following gases, ये कन्वर्जन है, यानी कि काइनेटिक मोलेकुलर इक्वेशन यूज़ करते हुए आपने बॉयल्स लॉ को निकालना है, चार्ल्स लॉ को, एवोगैड्रोस लॉ को, ठीक है। ये आपने जो है वो इनको जो है वो ड्राइव कर लेना है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद है जी हमारे पास क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व हो गया, फिर है जी सिक्सटीन, फिर आपने डायरेक्ट करना है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, थर्टीन भी नहीं करना, फोर्टीन भी नहीं करना और क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन भी आपने नहीं करना, ठीक है। फिर करना आपने क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, उसे टिक कर लें। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है जी हीलियम गैस इन ये न्यूमेरिकल है, ठीक है, ये न्यूमेरिकल आपने कर लेना है। तो उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखें जी, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, ये आपने जो है वो करना है, ये भी न्यूमेरिकल है पूरा, ए बी सी इसके पार्ट्स जो हैं ये आपने अटेम्प्ट कर लेना है। और फिर आपने करना है क्वेश्चन नंबर एटीन, वो भी आपका क्या है, न्यूमेरिकल है। इनमें कोई प्रॉब्लम हो तो आप मुझसे पूछ लीजिएगा, ठीक है। न्यूमेरिकल्स जितने भी हैं, आगे भी मैं अभी आपको बताती हूँ, तो जितने भी न्यूमेरिकल्स हैं वो आप ने बाय हैंड करके देखने हैं। फिर जिस न्यूमेरिकल में इशू होगा वो आपने मुझे बता देना है, वो मैं आपको इसी तरह रिटन फॉर्म में जो है वो वीडियो के फॉर्म में या एक सॉल्व किया हुआ आपके साथ जो है वो शेयर कर लूँगी, ठीक है। फिर क्वेश्चन नंबर नाइनटीन को टिक करें जी, नाइनटीन वो भी न्यूमेरिकल है। फिर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ट्वेंटी टू और ट्वेंटी थ्री, ठीक है। मैं दोबारा रिपीट कर देती हूँ इस पेज के question, question number seventeen, question number eighteen, question number nineteen, question number twenty और question number twenty two and twenty three, ठीक है। ये वाले आपने करने हैं, यानी कि इस पेज पे आपने सिर्फ क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन और ट्वेंटी फोर नहीं करना, बाकी सारे करने हैं, ठीक है। ये न्यूमेरिकल्स हैं और ये सारे के सारे न्यूमेरिकल्स हैं। इस चैप्टर में से बेटा न्यूमेरिकल्स भी बहुत आते हैं, ठीक है, आ जाते होते हैं। कभी लॉन्ग क्वेश्चन में न्यूमेरिकल आ जाता है, इसमें से कभी लॉन्ग में जो है ना न्यूमेरिकल ही आ जाता है, तो कभी दूसरा कोई टॉपिक आ जाता है। तो इसमें आपने मुझसे पूछ लेना है, कोई क्वेश्चन हो तो। क्वेश्चन नंबर एटीन में उन्होंने आपसे जो है वो टेम्परेचर पूछा है कि फाइनल टेम्परेचर क्या होगा, ये वाला, ठीक है। नाइनटीन में उन्होंने आपसे जो है वो मोलेकुलर मैस पूछा हुआ है, चीज़ें बाकी बता के, ठीक है। नाइनटीन में उन्होंने प्रेशर जो है वो पूछा हुआ है। ट्वेंटी टू में उन्होंने जो है कैलकुलेट नंबर ऑफ़ मोलेक्यूल्स आपसे को कैलकुलेट करने के लिए कहा गया है और यहाँ पर कैलकुलेट मैस कैलकुलेट करने के लिए कहा गया है। तो ये बहुत अगर आप इसको जब सॉल्व करने बैठेंगे तो आपको ख़ुद ब खुद जो है वो बहुत सारी चीज़ें चैप्टर में से पता चल जाएंगी कि ये ये फार्मूला इसमें लगेगा। जब इन्फॉर्मेशन देखें ना, इन्फॉर्मेशन क्या दी हुई है और आप उसे गिवन इन्फॉर्मेशन से क्या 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 चीज़ सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है, ये क्या निकाल सकते हैं, तो वही वाला फार्मूला आपने पुट कर लेना है। इसमें बेटा कोई क्वेश्चन हो तो मुझसे आपने पूछ लेना है। और आज और कल आप जो है वो ये कंप्लीट कर लीजिएगा एक्सरसाइज, फिर नेक्स्ट इंशाल्लाह हम जो है वो नेक्स्ट चैप्टर को स्टार्ट करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।